असलाम लेकम यूटूब पर आप लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे थमनेल देखे होंगे लेकिन हर थमनेल के अंदर बहुत कुछ डाला होता है देखते ही समझ नहीं आती कि कहां से पढ़ें और कहां पर एंड करें लेकिन आज जो चीज आप लोगों को बताने वाला सबसे पहले हम सलेक्ट करते हैं वाइट kलर उपर से 3 लाइनों के उपर आपने क्लिक करना है जो 3 डोट बने इमेज साइज के अंदर आके आप लोगों ने यहां सलेक्ट करना है थमनेल volatility ऑके करना है यह थमनेल साइज हो गया फिर इसके कलर के अंदर आके आपने करदेन सिंपल पर टैक्स के अंदर आना है इसके उपर डबल कलिक करें यहां पर हम टाइप करते हैं अच्छा ठीक है अच्छा को यहां पर लेके आते हैं और थोड़ा सा इसको बड़ा कर देते हैं यह देखिएगा एंड पर आप लोगों को एक छोटी सी चीज बताऊंगा आप वा इसको थोड़ा सा बड़ा किया और उसके बाद आते हैं जी स्टोक के अंदर आने के बाद इसको करते हैं ओन करने के बाद थोड़ा सा नीचे जाते हैं यह बलैक को सेलेक्ट करते हैं इसको थोड़ा सा ऐसे गहरा कर देते हैं गहरा करने के बाद अब चलते हैं दूसरी ला ओके करने के बाद इसको बढ़ा कर लेते हैं ठीक है एक यह देखें इसको हम लगाते हैं यहां पर दुबारा हमने जाना है इसके स्टाइल में इसको कर लेते हैं बढ़ा और इसको थोड़ा सा उपर लेकर चलते हैं यहां पर और इसका भी स्टोक के अंदर आते हैं इसको सेल गया हमारा simple सा thumbnail इसको नीचे ले आते हैं इसको भी थोड़ा सा नीचे ले आते हैं जी यहाँ पर पढ़ सकते हैं अच्छा thumbnail तो अब लोग इसको देखते ही वीडियो को play करेंगे क्योंकि एक ही second में आप इसको पढ़ सकते हैं अगर आप देखें दूसरे लोगों के thumbnail तो इतना कुछ लिखा होता है वो पढ़ने के लिए रुकना पढ़ता है पढ़ना पढ़ता है फिर वीडियो को play करना पढ़ता है तो ज़्यादा लोग उसको नहीं देखते अब for example इस वीडियो के उपर आप लोग देखिएगा कितने ज़्यादा व्यूज आते हैं फिर फैसला आप खुद कीजेगा बजीद ऐसी वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना अल्हाफिस